जब चार जून के नतीजे चल रहे थे, मैं तो अपने काम में कुछ वेस्त था, बाद में फॉन्फिन आराज चुरू हो गए, तो मैंने किसी को पूछा, यार ये तो ठीक है आकड़े मागड़े तो, मुझे ये बताओ कि EVM जिन्दा है कि मर गया? क्योंकि ये लोग ताइ करके बैठे थे, कि भारत के लोगतंत्र और लोगतंत्र की प्रक्रियात के प्रदी विश्वासी लोगों का उड़ जाए, और लगातार EVM को गालिज देना, और मुझे तो लगता था कि साथ इस बार, वो EVM की अर्थी निक्याश जुलूस निकालेंगे, लेकिन चार जुन शाम आते आते, उनको ताले लग गए, EVM ने उनको चुप कर दिया, ये ताकत है भारत के लोगतंत्र, ये ताकत है भारत के निस्पत्ता की, ये भारत की ता और मैं मानता हूं कि ये, आशा करता हूं कि पांच साल तो अब EVM साइद मुझे नहीं सुराइदेगा, लेकिन जब 29 में हम जाएंगे तो फिर से साइद EVM को लेकर करके नाजनी की चुरूआ करीए, लेकिन के सुतरे के सब्बाव नहीं पहुत कावब है,